हेलो दोस्तों, मैं हूं नेकी और आपका स्वागत है N1adhyanmitr YouTube channel के nimmibook के इलेक्ट्रीशियन थ्योरी पार्ट थ्री में। जी हाँ दोस्तों, और आज अपन बात करेंगे कि इलेक्ट्रीशियन थ्योरी के इलेक्ट्रीशियन थ्योरी के किसके पार्ट थ्री के बारे में दोस्तों अपन पढ़ रहे हैं। इलेक्ट्रीशियन थ्योरी का अपन अध्ययन कर रहे हैं दोस्तों, क्या कर रहे हैं, इलेक्ट्रीशियन थ्योरी का अध्ययन कर रहे हैं दोस्तों। और ये हंड्रेड परसेंट सफलता के लिए बहुत ज़रूरी है। आप दोस्तों बहुत बार सुनेंगे निम्मी पैटर्न, निम्मी पैटर्न की अपन बात कर रहे हैं, पर कोई नहीं ध्यान देता है दोस्तों। अपन दोनों तरीके से वीडियो लेक्चर प्रोवाइड करवा रहे हैं आपको, निम्मी पैटर्न और सामान्य जो मिक्सचर लैंग्वेज है उसका भी। तो पहले दोस्तों अपन बात कर लें किसका, निम्मी पैटर्न का, उसके बाद अपन बात करेंगे किसके, मिक्सचर लेक्चर की। किसकी बात करेंगे दोस्तों, मिक्सचर लेक्चर की। ये दोस्तों बुक क्यों इम्पोर्टेंट है, बहुत बार लोग पूछते हैं कि ये भारत सरकार के द्वारा जारी की थी, प्रशिक्षण महानिदेशात्मक भारत कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्रालय भारत सरकार के द्वारा राष्ट्रीय अनुदेशात्मक माध्यम संस्थान चेन्नई से ये दोस्तों क्या होती है, प्रकाशित होती है। तो दोस्तों आप देख सकते हो इसका मतलब क्या होता है दोस्तों, ये चीज़ समझने की बात होती है कि इसका मतलब क्या होता है। इसका मतलब ये होता है कि दोस्तों ये स्टैंडर्ड बुक है, प्रमाणिक बुक है। क्या है दोस्तों, प्रमाणिक बुक है। प्रमाणिक का मतलब क्या होता है दोस्तों कि इसमें से जो भी अपन टॉपिक पढ़ेंगे वो किसी ना किसी एग्ज़ाम के लिए, बहुत सारी बुकों के लिए रेफरेंस यहीं से लेके आते हैं कि अपने को पढ़ना क्या है। आपने देखा होगा दोस्तों जो लोकल गाइडें पे उन पे क्या लिखा होता है, निम्मी पैटर्न। जब अपन निम्मी पढ़ रहे हैं तो दोस्तों पैटर्न कहाँ से बच जाता है। दोस्तों एक और छोटी सी चीज़ आप सभी दोस्तों के लिए हमने लेके आए हैं कि कोई भी सुझाव हो या कोई जानकारी हो तो आप हमारे N1adhyanmitr YouTube channel के क्या व्हाट्सएप ग्रुप पे संपर्क कर सकते हैं दोस्तों, उस पर मैसेज डाल सकते हैं, हमारे साथ जुड़ सकते हैं। और कोई भी चीज़ में मतलब थ्योरिटिकल पार्ट हो या फिर जो भी कोई समस्या हो हमारे से संपर्क कर सकते हैं। Nine zero seven nine one double eight nine three one ये दोस्तों हमारे व्हाट्सअप नंबर है, आप इन पे व्हाट्सअप कीजिए, आपका सेटिस्फाइड आंसर दे दिया जाएगा। तो दोस्तों जुड़ जाइए, बहुत जल्दी ही technical वैकेंसी आने वाली हैं, DMRC की वैकेंसी आने वाली है दोस्तों। इसके अलावा Rajasthan technical helper की वैकेंसी आने वाली है, टी जी टू की वैकेंसी चल रही है दोस्तों, और भी बहुत सारी। तो दोस्तों DRDO, DMRC की बहुत सारी वैकेंसी अन-, अथवा वैकेंसी आने वाली है जैसे ही लॉकडाउन खुलेगा। तो दोस्तों जुड़ जाइए हमारे व्हाट्सएप ग्रुप के साथ और हमारे चैनल के साथ, और तैयारी कर अपने तैयार कर लीजिए अपने आप को एग्ज़ाम से पहले, ताकि आपका सिलेक्शन निश्चित हो जाए। निश्चित कर लो दोस्तों अपना जल, आगे पता नहीं क्या होगा। वैसे प्राइवेटाइजेशन का थोड़ा सा खतरा चल रहा है, पर दोस्तों वैकेंसियाँ जो घोषणा हुई वो तो सरकार को देनी पड़ेंगी। तो दोस्तों तैयार हो जाइए और जुड़ जाइए हमारे चैनल के साथ फ्री में, फ्री में पढ़ने के लिए। आज दोस्तों अपन क्या पढ़ने वाले ये दोस्तों, आज पाठ का उद्देश्य है लोड के साथ और बिना लोड के साथ एक आदर्श ट्रांसफार्मर का, मतलब idealtransformer का अपन क्या करेंगे दोस्तों, इसके अंदर अध्ययन करेंगे। इसके अलावा और क्या करेंगे दोस्तों, ट्रांसफार्मर का प्रचालन सिद्धांत है, मतलब इसके ऑपरेशन का जो सिद्धांत है, प्रिंसिपल है, उसकी बात करेंगे। दो लपेट ट्रांसफार्मर का ईएमएफ समीकरण, ईएमएफ समीकरण दोस्तों जानते हो four point four four five F M F M T F T होता है दोस्तों, ये आप जानते हो। इसके बारे में बात करेंगे। इसके अलावा ट्रांसफार्मर के परिणमन अनुपात के अपन बात करेंगे दोस्तों। परिणमन अनुपात जानते हो क्या? परिणमन अनुपात मैं बता देता हूँ दोस्तों, N two upon N one होता है। फिर क्या होता है, V two upon V one होता है। क्या होता है, we one होता है। ऐसे ही क्या I, I one, I one upon क्या होता है, आई टू होता है। इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है वोल्टेज धारा के। तो दोस्तों ये अपन पढ़ने वाले हैं, तो दोस्तों जुड़ जाइए और आज अपन देखेंगे idealtransformer के बारे में डिटेल। तो दोस्तों आ जाइए हमारे साथ और दोस्तों अब शुरू करते हैं दोस्तों idealtransformer, आदर्श एक आदर्श ट्रांसफार्मर। ट्रांसफार्मर दोस्तों अपन पढ़ चुके हैं क्या होता है। जनरली आप बताते हैं प्राइमरी वाइंडिंग होती है, सेकेंडरी वाइंडिंग होती है। उसके अंदर जो सो अपन जैसे ही इसको एसी सप्लाई से जोड़ देते हैं, यहाँ पर क्या उत्पन्न होता है, चुंबकीय क्षेत्र होता है। जो दो चुंबकीय क्षेत्र पैदा होते हैं, एक सेल्फ म्यूचुअल इंडक्टेंस और एक सेल्फ इंडक्टेंस और एक म्यूचुअल इंडक्टेंस, एक स्वतः चुंबकीय क्षेत्र और एक क्या होता है, प्रेरण होते हैं या फिर म्यूचुअल मतलब दूसरी कुंडली में साथ जो जुड़ता है उसको दोस्तों। तो इस दूसरी कुंडली के साथ जुड़ता है, इसी कारण यहाँ ईएमएफ पैदा होता है और यहाँ क्या अपने को लोड पे वेरिएशन ऑफ द पावर के अंदर मिल जाता है। वेरिएशन पावर का मतलब या तो वोल्टेज बढ़ेगा तो धारा घटेगी, धारा घटेगी तो वोल्टेज बढ़ेगा दोस्तों। अब दोस्तों अपन देखते हैं कि आदर्श ट्रांसफार्मर के अंदर क्या खास बातें होती है। एक आदर्श ट्रांसफार्मर क्या होते हैं, हास नहीं होते हैं। क्या नहीं होते हैं आदर्श ट्रांसफार्मर के अंदर दोस्तों? लॉस नहीं होते था। लप-, लपेटों का ओमिक प्रतिरोध, ओमिक प्रतिरोध का मतलब होता है रेजिस्टेंस। क्या होता है दोस्तों? रेजिस्टेंस। रेजिस्टेंस के कारण जब धारा बहती है तो आई स्क्वायर लॉस लॉसेज हो जाते हैं, जिनको अपन हीट लॉसेज कहते हैं, और यही मेन लॉसेज होते हैं ट्रांसफार्मर के अंदर दोस्तों। फिर आगे देखिए दोस्तों और क्या लॉसेस होते हैं, और क्या होते हैं दोस्तों, और लॉसेज नहीं होने चाहिए। क्या चुंबकीय क्षरण क्या होना चाहिए, शून्य होना चाहिए। दो कुंडलों होते हैं जो शुद्ध इंडक्टिव होते हैं दोस्तों, शुद्ध इंडक्टिव। अब दोस्तों शुद्ध की तो कोई बात प्रैक्टिकल ऐसा कोई मिलता ही नहीं है, शुद्ध इंडक्टिव हो सकता है पर शुद्ध इंडक्टिव होना मुश्किल है दोस्तों। क्या है, मुश्किल है। शुद्ध इंडक्टिव होना क्या है दोस्तों, मुश्किल है। और एक हास रहित क्रोड पर वेष्टित होनी चाहिए। अब दोस्तों क्रोड तो बना होगा तो उसमें तो कुछ ना कुछ लॉसेज होते हैं। बस दोस्तों अपने को ये चीज़ें याद रखनी है। क्या होने चाहिए, हास नहीं होते, लपेटों में प्रतिरोध नहीं होना चाहिए, शरण शून्य होना चाहिए, दो कुंडलों होने चाहिए और शुद्ध प्रेरित होने चाहिए, और क्या होते हैं, हास रहित क्रोड होना चाहिए। अब दोस्तों ये तो केवल आइडल की बात है, प्रैक्टिकल में तो ऐसा पॉसिबल है ही नहीं।
आगे देखिए दोस्तों, आगे देखिए दोस्तों, आगे अपन देख रहे हैं क्या देख रहे हैं, लेकिन सुविधा, लेकिन इस तरह के ट्रांसफार्मर व्यवहार लाना असंभव है, फिर भी हम सुविधा के लिए पहले idealtransformer विश्लेषण करेंगे, इसके पश्चात वास्तविक ट्रांसफार्मर लेंगे, वास्तविक ट्रांसफार्मर इसके बाद पढ़ेंगे। दोस्तों काल्पनिक कल्पना कीजिए, कल्पना कीजिए कि एक आदर्श ट्रांसफार्मर कल्पना कीजिए, इसका द्वितीय कुंडलक और ज्यावक्रीय मतलब ज्यावक्रीय मतलब साइनोसोडियल वेव। दोस्तों आप जानते हो जैसे वी, वी बराबर क्या होता है, V M sine omega T, तो इसको क्या बोलते हैं, साइन, साइनोसोडियल वेव, ज्यावक्रीय, ज्यावक्रीय। दोस्तों एक शब्द आता है यहाँ से ज्यावक्रीय वोल्टता, ज्यावक्रीय का मतलब होता है sinusoidal, sinusoidal wave, sinusoidal wave जो दोस्तों इस वेव चलती है उसको क्या बोलते हैं, साइनोसोडियल वेव कहते हैं, ज्यावक्रीय कहते हैं दोस्तों। अब दोस्तों ये तो अपन दोस्तों पढ़ ही चुके हैं कि एक ट्रांसफार्मर होता है, उसकी प्राइमरी होती है, सेकेंडरी होती है, ये टर्न्स होते हैं, प्राइमरी टर्न्स होते हैं, ये कोर होती है दोस्तों, ये जो leak flux, mutual flux, flux का पाथ होता है, ये सेकेंडरी वाइंडिंग होती है, यहाँ से अपन लोड को जोड़ते हैं। पर आदर्श ट्रांसफार्मर के लिए इसको क्या रखेंगे अपन दोस्तों, ऊपर रखेंगे थोड़ा सा कार्य सिद्धांत पढ़ने के लिए। पर यहाँ से दोस्तों बहुत कम क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जो पूछे जाते हैं मैं आपको अंडरलाइन करके बता दूंगा, बस आप नॉर्मली नॉर्मली हमारे साथ बने रहिए। दोस्तों आगे देखिए प्रिंसिपल का सिद्धांत अपन देखेंगे। ट्रांसफार्मर फैराडे के इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के सिद्धांत पर काम करते हैं, अन्योन्य प्रेरण के सिद्धांत पर काम करता है। जिसके इसके पर ना अन्योन्य प्रेरण के सिद्धांत पर काम करता है ट्रांसफार्मर दोस्तों, किसके ऊपर कार्य है, सिद्धांत के ऊपर काम करता है। अन्योन्य प्रेरण के सिद्धांत के ऊपर क्या काम करता है दोस्तों, ट्रांसफार्मर काम करता है। तो दोस्तों ये चीज़ आपको अंडरलाइन करने की ज़रूरत है। आरोपित वोल्टता प्राथमिक लपेटों में एक लघु धारा प्रवाहित होती है। जब दोस्तों सप्लाई करेंगे तो बिल्कुल धारा कम प्रवाहित होगी। शून्य धारा भार पर एक विद्युत वाहक जो आरोपित वोल्टता के विपरीत होता है नियमन के लिए, चूंकि प्राथमिक शुद्ध प्रेरित है इसलिए निर्गम नहीं होता है। दोस्तों अपन ने बात की है कि भाई सेकेंडरी क्या होती है कि ओपन रहेगी तो प्राइमरी के अंदर प्रवाहित करेंगे तो ये हो उत्पन्न होगा और यहाँ से ये होगा, तो निर्गमन क्या होता है लगभग शून्य के प्राप्त होता है दोस्तों, होता ही नहीं है अपन जाते हैं क्योंकि शुद्ध इंडक्टिव है। अब दोस्तों आगे प्राथमिक केवल चुंबकन धारा, प्राथमिक केवल चुंबक धारा I am लेता है, लघु धारा प्रकरण के इसके लिए चुंबकन चुंबकित करता है, परिणाम तो लघु I am परिणाम तो लघु होता है, we one से, we one से क्या होता है 90 डिग्री पश्च होता है दोस्तों। अब देखिए दोस्तों अपन ने बात की थी कि इंडक्टिव क्या होता है, शुद्ध लोड होता है, शुद्ध लोड होता है तो इंडक्टिव क्या होता है दोस्तों, इंडक्टेंस में क्या होता है कि वो जो धारा होती है वोल्टेज से 90 डिग्री लैग करती है। क्या करती है दोस्तों, 90 डिग्री लैग करती है। शुद्ध है तो 90 डिग्री, और यदि अशुद्ध हो तो उस धारा का मान 90 डिग्री से क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा दोस्तों, ये आप जानते हैं। अब दोस्तों यदि कैपेसिटिव होता तो इसके अंदर धारा लीड करती, क्या करती दोस्तों, लीड करती, और यदि रेजिस्टिव हो तो समान फेज, मतलब फिर उसके अंदर पावर फैक्टर का मान क्या होता है, जीरो। इसके अंदर लैगिंग होता है इंडक्टर के अंदर, कैपेसिटर के अंदर क्या होता है दोस्तों, लीडिंग होता है। ये नॉर्मली बात है दोस्तों, आपको याद रखने की बात है। और जो फ्लक्स होता है वो, अ, धारा की किस कहते हैं ना, सदिश होता है, मतलब वो, वो भी 90 डिग्री वोल्टेज से 90 डिग्री पे ही रहता है।
दोस्तों अपने बात के लिए फ्लक्स समानुपाती होता है, प्रत्यावर्ती धारा फ्लक्स उत्पन्न होता है जो धारा के समानुपाती है। जो फ्लक्स होता है क्या समानुपाती किसके होता है, तो धारा जितनी ज़्यादा फ्लक्स का मान भी क्या होगा दोस्तों, उतना ही ज़्यादा होता है। इसलिए प्राथमिक में स्वप्रेरित self induced E M F E one उत्पन्न होता है जो फ्लक्स से क्या होता है नाइन्टी डिग्री पश्च होता है। इसे सदिश आरेख में ये दिखाया गया है दोस्तों। सदिश आरेख आपको ज़्यादा हेडक लेनी है, आपसे कोई नहीं पूछेगा दोस्तों। जैसा कि अपने बात किया था कि I am मतलब धारा और फ्लक्स होते हैं सदिश होते हैं, ई वन बराबर ई टू इधर होते हैं और ये वी वन इधर होता है। तो दोस्तों एक ज़्यादा कोई ध्यान नहीं करना, नाइन्टी डिग्री लैगिंग होता है, इंडक्टेंस होता है, क्या होगा लैगिंग होगा, आपको इतना याद रखना है दोस्तों। द्वितीय चक्रों की संख्या, अब दोस्तों ये थोड़ा सा आपको याद रखना है क्या दोस्तों, चूँकि प्राथमिक में प्रेरित ईएमएफ अथवा प्रतिचक्र सेकेंडरी के समान है, द्वितीय ईएमएफ द्वितीय चक्रों की संख्या पर निर्भर करता है। दोस्तों इतना ध्यान रखना कि जो वोल्टेज होता है समानुपाती किसके होता है, टर्न्स के होता है। जितने ज़्यादा टर्न्स होंगे वोल्टेज भी उतना ही ज़्यादा होगी। इसी कारण अपन टर्न्स की के की संख्या को लेकर के या टर्न्स की संख्या को लेकर के step up step down transformer बनाते हैं, वो अपन दोस्तों क्या देखने वाले हैं आगे देखेंगे। तो दोस्तों बने रहिए हमारे साथ। अब दोस्तों आप जैसा कि आप देख रहे हैं, जब द्वितीय परिपथ खुले परिपथ है, इसकी टर्मिनल वोल्टता V two E M F, E M F क्या दोस्तों, ई एम एफ है ई टू के समान होती है, ई टू की क्या होती है दोस्तों समान होती है, तथा शून्य भार पर प्राथमिक धारा अति लघु होती है। भाई जब आगे लोड ही नहीं ले रहे तो बिल्कुल कम होगी, केवल किसके लिए, केवल केवल मैग्नेटिक क्षेत्र बनाने के लिए धारा को कंज्यूम किया जाएगा। इसके अलावा आरोपित वोल्टेज वी के बराबर होती है तथा क्या इसलिए आरोपित वोल्टता वी प्राय बराबर होती है, प्राथमिक E M F E two के विपरीत होता है जो समान होता है, ये फिगर में प्रदर्शित किया गया है दोस्तों। कुछ खास नहीं है भाई, जो धारा धारा दोस्तों जो मैग्नेटिक फील्ड बनाएगी वहाँ धारा कंज्यूम होगी, इसलिए आई क्या होता है लघु होता है, बस और कुछ भी नहीं है इसके अंदर क्या होना जाना। अब दोस्तों छोटा सा एक डायग्राम है, आप इसको अपन देख सकते हैं। ये प्राइमरी अपन इसको जो प्राइमरी से जोड़ा, एसी सप्लाई से जोड़ दिया दोस्तों, I am मतलब मैक्सिमम करंट। अब दोस्तों जैसे कि इसके अंदर दो चुंबकीय क्षेत्र पैदा होते हैं, एक स्वतः मतलब खुद में रहेगा और एक क्या होता है म्यूचुअल मतलब अन्योन्य होता है। स्वतः होता है वो यहीं यहीं चक्कर काटेगा और जो म्यूचुअल होगा वो इधर से, जो अन्योन्य होगा वो इसमें भी फ्लक्स करे, इससे इसके अंदर ई एम एफ पैदा होगा। क्या होगा दोस्तों, E M F electromotive force, विद्युत वाहक बल, जिससे अपने को यहाँ अब ये तो ओपन है, ओपन है तो वी वन बराबर वी टू हो जाएगा दोस्तों, और I one का मान थोड़ा सा लेस होगा, आई टू तो जीरो होएगा। ये अपन ने दोस्तों पढ़ लिए फाइव और I am, ये नाइन्टी डिग्री लैगिंग है और ये कोई परेशानी नहीं है दोस्तों। इसके अंदर जो आपसे पूछे जाने वाले हैं दोस्तों अंडरलाइन करके आपको समझा दूंगा। तो ये दोस्तों idealtransformer पढ़ रहे हैं, आइडल जीरो लीकेज फ्लक्स होना चाहिए, fluxes on the produce in the primary and the secondary current contain भी विद इन द कोर, मतलब ये कहते हैं फ्लक्स जो लीकेज होता है वो दोस्तों कितना होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। वाइंडिंग हैव नो रेजिस्टेंस, मतलब रेजिस्टेंस लेस होती है। अब दोस्तों ये तो पॉसिबल नहीं है, पर आदर्श की चीज़ें पढ़ रहे हैं, आदर्श में ऐसा ही होता है। पढ़ लो दोस्तों, आप भी पढ़ लो, कभी कभार कोई क्वेश्चन पूछा जा सकता है क्या है कि लीकेज करंट का मान जीरो होना चाहिए, वाइंडिंग रेजिस्टेंस जीरो होना चाहिए, the core Has infinite permeability, permeability infinite होती है, मतलब धारा के आगमन permeability. Reluctance of the core should be zero होना चाहिए। जब जीरो होगा, देखो दोस्तों रिलैक्टेंस क्या होता है, रिलैक्टेंस क्या होता है, जैसे कि चुंबकीय क्षेत्र में प्रतिरोध को ही क्या कहते हैं, चुंबकीय क्षेत्र में प्रतिरोध को ही क्या कहते हैं, रिलैक्टेंस कहते हैं। जो चुंबकीय क्षेत्र में प्रतिरोध होता है उसको रिलैक्टेंस कहते हैं दोस्तों। क्या कहते हैं, रिलैक्टेंस कहते हैं दोस्तों। Negligible current in the required establish magnetic. अब ये दोस्तों अपन बात करें कि कुछ ना कुछ करंट तो मैग्नेटिक फील्ड बनाने में लगेगा, फ्लक्स या फील्ड बनाने में लगेगा, पर यहाँ पे क्या होता है, बोले आदर्श है तो नहीं लगना चाहिए दोस्तों। लॉस लेस मैग्नेटिक और भाई जो हिस्टेरिसिस और एडी करंट नहीं होना चाहिए, कोर कोर होती है वो लॉस लेस होनी चाहिए। कोर क्या होती है, लॉस लेस होनी चाहिए दोस्तों। अब दोस्तों इसका अपन ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो देख लेते हैं, इसलिए जो अपन देख लेते हैं total E M F induced in the secondary E two और इन प्राइमरी। तो दोस्तों ये क्या होता है कि जो ई एम एफ होता है वो किस पे डिपेंड करता है, नंबर ऑफ टर्न्स पे। तो एन टू बराबर कितने होगी ई एम एफ पर टर्न्स और एन टू इसमें turns E two upon E one, N two upon N one हो गया दोस्तों। तो ये अपने पास रेशियो आ जाता है, वेयर ई टू बराबर we to और ई टू बराबर तो, तो V two upon V one बराबर N two upon N one हो जाए। तो ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों, रेशियो बाद में और अपने देख लेंगे। अब दोस्तों भार के साथ एक आदर्श ट्रांसफार्मर, किसके साथ, भार के साथ एक आदर्श ट्रांसफार्मर। इसके अंदर के द्वितीय एक बार भार से संबंधित करते हैं, द्वितीय ट्रांसफार्मर धारा में वृद्धि हो जाती है, किस प्रकार होता है नीचे दिया गया। अब दोस्तों क्या है कि धारा का मान थोड़ा क्या हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा। धारा का मान क्या हो जाएगा दोस्तों, ज़्यादा हो जाएगा। देखिए किस प्रकार प्राथमिक द्वितीय धाराओं के बीच में प्राथमिक और द्वितीय एम्पियर चक्रों में तुलना पर आधारित होती है, चक्रों पर तुलना आधारित होती है दोस्तों। ठीक है, कोई समस्या नहीं है दोस्तों। फिर आगे देखिए जो चीज़ दोस्तों समझनी है, क्योंकि मैं अंडरलाइन द्वितीय चक्र में खुला परिपथ, द्वितीय खुला परिपथ होता है तो प्राथमिक धारा इस प्रकार होते हुए चक्रों फ्लक्स जो आवश्यक E M F E one के लिए यथेष्टित होती है उत्पन्न होती है, जो कि प्राय आरोपित वोल्टा के बराबर होती है तो विपरीत होती है, आरोपित के बराबर होती है लेकिन डायरेक्शन क्या होती है, विपरीत होती है। चुंबकन धारा प्राय पूर्ण लोड धारा के लगभग पाँच से प्रतिशत होती है। अब ये दोस्तों ये आपको याद रखनी है, चुंबकन धारा प्राय पूर्ण लोड धारा प्राथमिक धारा का लगभग दो से पाँच प्रतिशत होती है दोस्तों, ये आपको याद रखनी है। जब एस्टेब्लिशमेंट में धारा कितनी खर्च होती है तो दो से पाँच परसेंट धारा चुंबकीय क्षेत्र प्राप्त करने में खर्च होती है। वेरी वेरी मोस्ट इम्पोर्टेंट आपको याद रखना है दोस्तों, ये तो आप याद रखें। चुंबकन धारा का मान क्या होता है, चुंबकन धारा का मान प्राय पूर्ण लोड प्राथमिक धारा के इतना होता है। जब द्वितीय टर्मिनल सिरों पर भार जोड़ा जाता है, ये दोस्तों जब अपन कहते हैं सेकेंडरी ओपन हो, जब भार जोड़ा जाता है द्वितीय लेंज के नियम अचुंबकन प्रभाव उत्पन्न करती है, उत्पत्ति का विरोध करता है। लेंज क्या कहता है कि कोई यदि चीज़ उत्पन्न होती है तो लेंज का नियम में कहता है कि उत्पत्ति ही उसका विरोध करती है, तो लेंज नियम कहते हैं। तो ये चुंबकन हो रहा था, चुंबकन हो रहा था तो ये अचुंबकन प्रभाव उत्पन्न हो रहा है।
फलस्वरूप क्या होता है कि फ्लक्स एवं ईएमएफ में कुछ कम हो जाते हैं, बिल्कुल कम होंगे, यही तो फ्रीक्वेंसी इफिशियंसी डाउन होगी। यह एक लघु परिवर्तन आरोपित वोल्ट we one तथा ई एम एफ के बीच में क्या होता है, अंतर पैदा कर दे, जो एक प्रतिशत की वृद्धि करता है, जिसके कारण नवीन प्राथमिक धारा शून्य धारा कितनी बीस गुणा हो जाती है। दोस्तों ये ध्यान रखना, लोड के अंदर ये अपनी बात कर रहे हैं तो प्राथमिक धारा का मान कितना लगभग बीस गुणा हो जाता है दोस्तों। अब दोस्तों आगे बात जब द्वितीय के द्वितीय के अचुंबकन एम्पियर चक्र इस प्रकार एम्पियर टर्न में होने वाले वृद्धि के प्रयास निरस्त हो जाते हैं, क्योंकि शून्य भार पर एम्पियर टर्न शून्य तुलना में बहुत कम होते हैं, इसलिए पूर्ण भार एम्पियर टर्न बराबर पूर्ण भार द्वितीय का एम्पियर टर्न। एम्पियर टर्न से देखो, एम्पियर टर्न किसे, एम्पियर टर्न मतलब एम्पियर गुना टर्न, ये देख लो दोस्तों, ये I one upon I two N two upon, ये आपको स्थानांतरण अनुपात है दोस्तों, ये आपको याद रखना है। इसको दोस्तों सिंपल भाषा में अपन ऐसे भी समझते हैं, N two upon N one V two upon V one बराबर I one upon I two, मतलब धारा को विपरीत लेना है दोस्तों, ये आपको याद रखना है। धारा की अपने बात करी चुंबकन के अंदर, चुंबकन के लिए दो से पाँच परसेंट होता है, और जब ये ज़्यादा हो जाता है तो लॉसलेस ट्रांसफार्मर के। इस कथन से स्पष्ट है कि प्राथमिक एवं द्वितीय परिपथों के बीच में चुंबकीय फ्लक्स द्वारा होता है। परिपथों के बीच संबंध किसके होता है, प्राथमिक द्वितीय परिपथों में किसके चुंबकीय फ्लक्स होता है द्वितीय। दोस्तों ये भी आपको ध्यान रखना कि प्राथमिक और द्वितीय परिपथों में संबंध किसके द्वारा होती है, चुंबकीय फ्लक्स के द्वारा होता है। क्योंकि ध्यान दो दोस्तों, मैंने पहले भी बताया था कि इलेक्ट्रिकली आइसोलेट होता है ट्रांसफार्मर, पर मैग्नेटिकली क्या होता है, कपल्ड होता है, जुड़ा हुआ होता है। इस प्रकार द्वितीय धारा में यदि किस प्रकार का परिवर्तन होता है तो साथ में फ्लक्स में परिवर्तन होता है, इसलिए ईएमएफ में भी क्या होता है, परिवर्तन होता है। और ये दिन अनुपात करने परिवर्तन के योग्य होती है, मतलब यदि अनुपात मैग्नेटिक प्राथमिक वाइंडिंग के अंदर यदि चुंबकीय क्षेत्र में परिवर्तन होता है तो वो द्वितीय में भी होगा ही होगा, क्योंकि ये डायरेक्टली कपल्ड होता है दोस्तों। तो दोस्तों बहुत सारी चीज़ें निकल के आ रही हैं, आपको याद रखने की ज़रूरत है। याद रखने की क्या है दोस्तों, ज़रूरत है। यहाँ से आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, भार के साथ एक आदर्श ट्रांसफार्मर द्वितीय ट्रांस लघु प्रवाह शून्य भार आर्य धारा प्रवाहित होती है। शून्य धारा दो प्रकार की होती है। ये क्रोड में चुंबकीय फ्लक्स उत्पन्न करती है दोस्तों। दोस्तों चुंबकीय फ्लक्स तो उत्पन्न करती है जो कि चुंबकीय लिए phi F N phi plus जो ज्याचक्रीय रूप में परिवर्तित होती है, जहाँ फाई फ्लक्स का अधिकतम मान की ओर है। मतलब जो अपन ने बनाया था दोस्तों ये डायग्राम, उसके अंदर थोड़ा सा परिवर्तन लाई, परिवर्तन लाई एक घटक है, ये घटक प्रदान करते हैं जो हिस्टेरिसिस एवं भंवर धाराएं हासों के लिए उत्तरदायी होते हैं, क्या संयोजन राशों के लिए लॉसलेस कहा जाता है। भाई दोस्तों यही तो होगा, चुंबकीय धारा बनेगी तो मतलब जो चुंबकीय तो चुंबकीय क्षेत्र बनेगा, ये भी बनेगा, दोनों चीज़ें होंगी होंगी। अब दोस्तों आगे देखिए, आगे देखिए शून्य भार धारा आई जीरो प्राय ट्रांसफर निर्धारण पूर्ण धारा के लघु होता है, दो से पाँच परसेंट बात कर लिया। चूंकि भार प्राथमिक द्वितीय क्या आता है, भंवर धारा इनका कार्य करता है, इसलिए इनके शून्य भार गुणांक कहते हैं। अब दोस्तों क्या अपन ने बात के लिए कि शून्य, शून्य भार पर, शून्य भार पर क्या होता है, आई जीरो चुंबकन धारा का मान कहते हैं दो से पाँच परसेंट होता है। चूँकि शून्य भार पर प्राथमिक लपेट एक बड़े प्रतिघात की भांति लो रोड के कारण कार्य करती है। प्राथमिक वोल्टता V1 से लगभग 90 डिग्री पश्चिम होती है। अपने बात कर ली फिगर थ्री में संबंधित बताया गया है, जहाँ जीरो शून्य बार गुणांक है, जीरो डिग्री शून्य भार शक्ति गुणांक है। शक्ति गुणांक कितना होता है? जीरो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड होता है। कितना होता है? पावर फैक्टर का मान कितना होता है? जीरो डिग्री शून्य भार शक्ति गुणांक। पावर फैक्टर का एंगल कितना होता है दोस्तों? जीरो। तो कोस जीरो का मान कितना होता है दोस्तों? वन होता है। कोस जीरो का मान कितना होता है? कोस जीरो का मान कितना होता है दोस्तों? वन होता है। तो पावर फैक्टर ये अपन ने बात के लिए, मतलब जस्ट यूनिटी पावर फैक्टर के बारे में अपन वो बात करें दोस्तों। अब ना चुंबकीय धारा I am बराबर I N sine omega T प्राथमिक से we one से पश्च कला में होती है, जो अपन ने बात कर ली है। पश्च होती है जो घटक उत्पन्न करता है तो फाई एम के साथ कला में। द्वितीय बराबर आई सौ वोल्टता के अंदर कला लो लॉस प्रदान करता है, जिस शून्य प्रदान लॉसेस के कारण क्या होता है, थोड़ा सा ये पश्च करने लग जाता है, मतलब 90 डिग्री नहीं होता, 90 डिग्री से कम हो जाता है। अब दोस्तों एक ट्रांसफार्मर का ईएमएफ समीकरण प्रोड्यूस ईएमएफ समीकरण दोस्तों कैसे बनाया जाता है, तो दोस्तों ये देख लो ईएमएफ समीकरण चूंकि चूंकि क्या होता है, प्राथमिक चक्रों द्वारा उत्पन्न प्राथमिक चक्रों के द्वारा चुंबकीय क्षेत्र द्वितीय लपेटों से संबंधित होता है, तो द्वितीय में भी फैराडे के नियम अनुसार अर्थात ई बराबर क्या होता है, N D phi upon D T में एक E M F E two प्रेरित करता है, वही प्राथमिक से संबंधित करके उससे ई एम एफ प्रेरित करता है। यही वोल्टता पश्च रहनी चाहिए, लेकिन वो वोल्टता के लाइन 100 डिग्री कला के बाहर होती है रहनी चाहिए, इसलिए ये आरोपित वोल्टता वी वन के साथ 180 डिग्री क्या हो जाती है, कला हो जाती है। भाई 180 डिग्री हो जाएगी क्योंकि वो आरोपित होती है उसके अंदर दूसरे में जाकर, पहले वाले में 90 दूसरे वाले में 90 तो 180 हो गया दोस्तों। भाई दोस्तों मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि जैसे प्राथमिक के अंदर क्या होती है कि धारा लैग करी 90 डिग्री, यही चुंबक होकर के सेकेंडरी में चली गई यहाँ से, तो 180 डिग्री 180 डिग्री हो गई दोस्तों। अब दोस्तों चूंकि लपेटों की लप, द्वितीय लपेटों में धारा नहीं है तो ई टू, तो दोस्तों क्या होता है, ई टू बराबर प्राथमिक वोल्टता, ई टू बराबर प्राथमिक वोल्टता एम ज्ञात चक्रीय होती है, ज्ञात चक्रीय होती है। प्राथमिक संख्या ई टू एम एन इस प्रकार होती है कि दोस्तों अपन जानते हैं कि ई एवरेज बराबर लपेट गुणा दिए गए समय फ्लक्स में परिवर्तन से ज्ञात होता है कि T two T two five one होता है। दोस्तों आपको ये याद रखने की जरूरत नहीं, ये हर्ज हर्ज क्या फ्रीक्वेंसी बराबर क्या होता है, वन वन अपॉन टी होता है, जितनी ज़्यादा फ्रीक्वेंसी का मान उतना ही क्या होता है, कम होता है। दोस्तों मैं आपको समझा देता हूँ, अपने को ये फॉर्मूला आपको याद रखना है। ए एवरेज बराबर ये भी आपको याद रखना है। ये ये देख लो, एन टू बराबर टू फाइव एम बराबर टू हो गया, डबल हो गया, डबल ये लपेट ले रहे हैं अपन दोस्तों, क्या ले रहे हैं, डबल लपेट ले रहे हैं, तो two five upon one upon two by two, ये ऊपर जो रहेगा क्या हो जाएगा, four F N five M. अब दोस्तों अपन बात करें ज्या तरंग, ज्या तरंग रूप में आर एम एस वोल्टा का मान कितना वन पॉइंट वन होता है, तो इसको गुणा करें तो ये आ गया ई वन का मान ये आ गया दोस्तों, मतलब प्राइमरी का।
प्राइमरी का ये आ गया और सेकेंडरी का प्राइमरी का ये आ गया, सेकेंडरी का एन दोनों N1 एन प्राथमिक द्वितीय चक्रों की संख्या है। तो रूपांतरण के का transformation E two upon E one N two upon one के स्थिरांक होते हैं दोस्तों। ये आपको याद रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों। क्या याद रखना है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है और अपने को याद रखना है। आगे देखिए दोस्तों, ये क्या अपने पास आ गया, वोल्टेज रूपांतरण के का मान हो गया। दोस्तों कई बार पूछा जाता है वोल्टेज रूपांतरण क्या होता है, के वोल्टेज रूपांतरण क्या होता है दोस्तों, के होता है, के होता है क्या, N two upon N one बराबर E two upon E one होता है दोस्तों, E two upon E one होता है। अब दोस्तों ये देख तो के इस स्थिरांक को वोल्टता रूपांतरण अनुपात के नाम से जाना जाता है। किसको, के को। यद्यपि यह वास्तविक रूपांतरण स्थिर रहता है, वास्तविक रूपांतरण स्थिर रहता है, टर्मिनल वोल्टता का अनुपात कुछ परिवर्तन होता है जो कि भार और शक्ति गुणांक पर निर्भर करता है। दोस्तों क्या होता है, टर्मिनल वोल्टता किसके ऊपर निर्भर करती है दोस्तों, टर्मिनल वोल्टता भार और उसके पावर फैक्टर पर निर्भर करती है। के क्या होता है, वोल्टेज रूपांतरण स्थिरांक होता है, यद्यपि वास्तविक रूपांतरण स्थिर होता है पर टर्मिनल वोल्टता, तो दोस्तों ये के का भी आता है, के किसके ऊपर डिपेंड करता है, ये मोस्ट होता है दोस्तों। एक बार फिर से सुन लो, स्थिरांक, स्थिरांक इस स्थिरांक वोल्टता रूपांतरण अनुपात में जाता है, यद्यपि यह रूपांतरण स्थिर होता है, टर्मिनल वोल्टता का कुछ परिवर्तन होता है जो टर्मिनल उसके भार तथा शक्ति गुणांक के ऊपर निर्भर करता है। दोस्तों आपको ये याद रखने की चीज़ वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसके बाद दोस्तों देखिए रूपांतरण के नाम पट्टी का अंकन किया जाता है जिसमें कोई नहीं है। आगे देखो दोस्तों, आगे देखिए दोस्तों एक और चीज़ इंपॉर्टेंट यहाँ से आने वाली है। इंपॉर्टेंट है कि जब द्वितीय वोल्टता we to प्राथमिक वोल्टता की तुलना में कम होता है तो ट्रांसफार्मर उच्चाई होगा, यदि द्वितीय वोल्टता अधिक हो तो उसे अपचायी ट्रांसफार्मर कहा जाता है। मतलब दोस्तों क्या समझो, यदि सेकेंडरी के अंदर क्या होते हैं, सेकेंडरी के अंदर दोस्तों किसमें, सेकेंडरी के अंदर, सेकेंडरी के अंदर वोल्टेज का मान क्या है, ज़्यादा है, तो यह क्या होगा, स्टेप अप ट्रांसफार्मर होगा। और यदि सेकेंडरी के अंदर वोल्टेज का मान कम होगा तो ये स्टेप डाउन होगा। और ये वोल्टेज किसके ऊपर निर्भर है, टर्न्स, टर्न्स ज़्यादा होंगे तो वोल्टेज भी क्या होंगे दोस्तों, ज़्यादा होंगे। ये और देख लेते हैं दोस्तों थोड़ा सा मैथमेटिकल फार्मूला के बीच में, एन टू ग्रेटर देन है एन वन से, मतलब सेकेंडरी के अंदर टर्न्स की संख्या ज़्यादा है तो के का मान क्या हो गया दोस्तों, कम हो गया एक से, तो ये उच्चाई ट्रांसफार्मर होगा। क्या होगा दोस्तों, उच्चाई ट्रांसफार्मर। के, के कम है एन वन से तो के का मान भी कम हो गया, तो उच्चाई मतलब ये कौन सा स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर हो गया। ये कौन सा हो गया दोस्तों, स्टेप डाउन। अब दोस्तों इसके अंदर देखो, दूसरे के अंदर देखो क्या आ गया, सेकेंडरी टर्न्स का मान क्या है, ज़्यादा प्राइमरी से, तो के का मान क्या हो गया, एक से ज़्यादा हो गया, तो ये उच्च ट्रांसफार्मर क्या हो गया, ये स्टेप अप ट्रांसफार्मर हो गया। ये कौन सा हो गया दोस्तों, स्टेप अप ट्रांसफार्मर, तो दोस्तों आपको ये आपने पढ़ लिया स्टेप अप ट्रांसफार्मर क्या होता है, स्टेप अप डाउन क्या ट्रांसफार्मर क्या होता है, के का मान कितना होता है, ट्रांसफार्मर रेशियो ये अपनी याद नहीं, निर्गम निवेश के बराबर होता है, पी इन बराबर पी आउट होता है, वी वन प्राथमिक लपेट वी टू बराबर। तो दोस्तों ये अपन ने पहले से ही बात कर ली है, ये अपने को ये जो ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो ये अपने को याद रखना है समीकरण ट्रांसफार्मर के अनुपात के। अब दोस्तों कई बार क्वेश्चन आ जाता है कि ट्रांसफार्मर की रेटिंग के वी ए में क्यों रखी जाती है, के वी ए या V A, M dub M V A में क्यों, एम वी ए में, के, किलोवाट में या मेगावाट में क्यों नहीं रखी जाती है, क्योंकि स्पेसिफाइड नहीं होता है दोस्तों। एक ट्रांसफार्मर की रेटिंग मोस्ट इंपॉर्टेंट इसके अंदर यह है कि ट्रांसफार्मर की rating V A, K V A या एम वी ए मतलब अपेरेंट पावर के अंदर, आभासी शक्ति के अंदर ही क्यों रखी जाती है। दोस्तों आपको ये याद रखने की चीज़ें हैं। दोस्तों क्या है, याद रखने की चीज़ें हैं कि ट्रांसफार्मर की जो रेटिंग होती है, ट्रांसफार्मर की क्या दोस्तों रेटिंग होती है जो हमेशा आभासी अपेरेंट पावर में ही क्यों रखी जाती है, क्यों क्यों क्योंकि न तो इसका वास्तविक शक्ति में क्यों नहीं रखी जाती है, वास्तविक शक्ति जैसे वाट, किलो वाट वगैरह ये, क्योंकि ट्रांसफार्मर ट्रांसफार्मर जैसा कि दोस्तों अपन जानते हैं कि ट्रांसफार्मर क्या होता है, लोड या तो रेजिस्टिव होगा या कैपेसिटिव या इंडक्टिव या मिश्रित होगा, इसका पावर फैक्टर के ऊपर आधारित होता है। जब अपन स्पेसिफाइड लोड के लिए जानते हैं तो ये लोड करंट की गणना हो जाती है, अन्यथा लोड करंट रेटेड करंट से अधिक होता है तो अगर ट्रांसफार्मर की रेटिंग के वी ए में हो तो उसे लोड सीधे दिए गए वोल्टेज का अनुपात के अपन काम कर सकते हैं दोस्तों, इससे अपन कर सकते हैं। ट्रांसफार्मर की रेटिंग हमेशा वी ए या के वी ए में होती है, सुरक्षा की अधिकतम लोड से गणना की जाती है, उसके बिना पावर फैक्टर के दोस्तों ये अपने को याद रखने के, अपने को लोड का पता नहीं होता कि ट्रांसफार्मर के आगे कौन सा लोड जोड़ा जाता है, इसके लिए उसके लोड की गणना मतलब वैसे ही गणना की जाती है। अब दोस्तों आगे देखिए, एक idealtransformer की अवधारणा के अनुसार प्राइमरी के वी ए सेकेंडरी के वी के बराबर होना चाहिए, टर्मिनल वोल्टेज का अनुपात टर्न अनुपात के बराबर होता है, प्राइमरी एवं सेकेंडरी करने होता है रेशियो का अनुपात विपरीत होता है दोस्तों। ये भी अपने को कंक्लूजन के रूप में आती है। अब दोस्तों दो छोटे छोटे न्यूमेरिकल अपन देख लेते हैं, कई बार क्वेश्चन में पूछा जाता है। एक क्या आता है hundred M V A, hundred M V A चौबीस सौ ओब्लिक दो सौ चौबीस, दो टू फोर जीरो पचास हर्ट्ज ट्रांसफार्मर के सेकेंडरी वाइंडिंग इतने टर्न्स है, गणना कीजिए प्राइमरी सेकेंडरी का अनु, अनुमानित मान, प्राइमरी टर्न्स की संख्या, कोर में उत्पन्न संख्या। तो दोस्तों कितना एम वी ए है, हंड्रेड एम वी ए है, फ्रीक्वेंसी पचास हर्ट्ज हो गई। दोस्तों बिल्कुल ईजी है, आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। प्राइमरी वोल्टेज का मान, सेकेंडरी वोल्टेज का मान, सेकेंडरी टर्न्स की संख्या होती है, ये अपन जान थे दोस्तों। समीकरण ई पी बराबर four point four four five M N P अपन फाइव वोल्टेज, ये अपन दोस्तों पढ़ ही लिया। इसके अंदर ये के वी हो गया, के वी होता है तो इसके अंदर भी दोस्तों क्या क्या होते हैं ये अपने पढ़ लिया। ये प्राइमरी करंट हो गया, primary current, secondary current, primary turn और ये अधिकतम फ्लक्स हो गया। तो फुल लोड की गणना कर लो दोस्तों, यहाँ से क्या कर लो, फुल लोड की गणना कर लो। तो फुल लोड का धारा गणन के वी है एक हज़ार बना I P, इसमें I S बराबर इतना आ गया, V P upon V S, N P ये दे रखा टन्स, ये दस आ गया, N P upon N P होते तीन हज़ार टन्स आ गए। दूसरा देखिए दोस्तों कोई नहीं, ये फॉर्मूला लगाया फॉर्मूले होते हैं, फाई एम का मान निकाल लो। इस फॉर्मूले से फाई एम बराबर ई पी होता है, ई पी अपने को दे रखा है, फाई एम बराबर ये निकाल कर ये निकाल लेते हैं, कोई समस्या नहीं है दोस्तों टर्न्स की संख्या। अब दोस्तों आगे देखिए, एक ट्रांसफार्मर में क्या होता है, प्रति वोल्ट की संख्या बराबर ये एन अपॉन we का मान कितना बराबर आठ दे रखा है, प्राइमरी वोल्टेज का मान, सेकेंडरी वाइट टर्न ज्ञात करना यदि we to बराबर इतना दिया गया, ये दिया गया प्राइमरी टर्न्स बराबर ये दोस्तों आपके सामने दे रखा, बहुत ही ईजी है ये क्वेश्चन दोस्तों। प्राइमरी इतना दे गए तो we to बराबर इतना, तो वी नौ बराबर ये फॉर्मूले के अंदर मान रखना आपको। प्राइमरी टर्न्स के बराबर आठ, आठ गुणा एक सौ आठ और एन टू बराबर सेकेंडरी टर्न्स इतना हो गया। तो दोस्तों अपन ने देख लिया कि लगभग लगभग एक ट्रांसफार्मर को अपन ने idealtransformer विथ लोड और उसका देख लिया। तो दोस्तों मैं कहना चाहूँगा कि यदि nimmibook के वीडियो आपको अच्छे लग रहे हैं दोस्तों, क्या कर रहे हैं, अच्छे लग रहे हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए N1adhyanmitr YouTube channel को, और हमारे साथ जैसा कि व्हाट्सअप नंबर आपको दे दिया गया, N1adhyanmitr YouTube channel को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए ऐसे ही वीडियो संपूर्ण nimmibook का प्राप्त करने के लिए। और दोस्तों फिर मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि हमने लगभग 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 कितने हैं 45 प्लस वीडियो अपलोड कर दिए हुए हैं, जिसके अंदर लगभग दोस्तों 30 प्लस वीडियो electronics के हैं, electronics के हैं। और electronics का आजकल जो वेटेज है दोस्तों बहुत ज़्यादा रहने लग गया है। Electronics का वेटेज इतना समझ लो दोस्तों कि कभी कभार तो बहुत ज़्यादा, मतलब लगभग 35 से 40% क्वेश्चन electronics से डाल देते हैं। तो आपसे भी रिक्वेस्ट करूंगा कि electronics को भी पढ़ें। हमने संपूर्ण electronics लगभग लगभग दोस्तों मैं आपसे गारंटी देता हूं कि 90% क्वेश्चन होते हैं electronics में अपने YouTube CHANNEL मतलब अपने वीडियो लेक्चर से आएंगे, क्योंकि electronics का दोस्तों बहुत ही तगड़ा तरीके से पढ़ा है। तो जुड़े रहिए दोस्तों हमारे साथ n1adhyanmitr के साथ। और दोस्तों फिर रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को पूरा देखें और n1adhyanmitr YouTube channel को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको बहुत अधिक से अधिक वीडियो मिल सके। और आगे मैं दोस्तों कहना चाहूँगा कि जय हिंद, जय भारत।